Hello everyone, welcome to evergreen study. तो आज की वीडियो के अंदर हम BA programme 3semester history की बुक की unit 3 करने वाले हैं, foundation, expansion and consolidation of the Mughal state century 16 to 17। तो इस चैप्टर के अंदर हम बेसिकली रीड करने वाले हैं Mughal Empire के बारे में कि Mughal Empire है वो एस्टेब्लिश, उन्होंने फाउंडेशन किस तरीके से किया, उन्होंने एक्सपेंशन अपना फैलाव किस तरीके से किया इंडिया के अंदर, एंड कंसोलिडेशन देखेंगे कि जो Mughal Empire था इतना लंबे समय तक चला, उसका विघटन कैसे हो जाता है, ये सारी चीज़ें हम इसी वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। Let's start our chapter. तो सबसे पहले ना आपको Mughal Empire पढ़ने से पहले आपको कुछ उसके पहले पता होना चाहिए कि Mughal Empire है वो किस प्रकार से स्थापित हुआ। पहले हमें Lodi dynasty रीड करनी पड़ेगी। तो आपको याद होगा कि हमने दिल्ली सल्तनत, जो हमारा फर्स्ट चैप्टर था, हमने रीड किया था उसके अंदर कि दिल्ली सल्तनत के अंदर 5 डायनेस्टी थी, जिसमें से जो लास्ट डायनेस्टी थी वो Lodi dynasty थी। तो Lodi dynasty को सबसे पहले आपको इसके अंदर रीड करना पड़ेगा अच्छी तरीके से, then आप Mughal Empire करोगे, क्योंकि Lodi dynasty को हरा कर ही मुगल आते हैं। तो सबसे पहले हम Lodi dynasty को कवर करेंगे और फिर मुगल को, क्योंकि आपको Lodi dynasty इसलिए कवर करनी है क्योंकि ये बहुत सारे पेज, 6 से 7 पेजेस में आपको दी गई है Lodi dynasty, तो एक लॉन्ग क्वेश्चन आ सकता है। तो सबसे पहले हम Lodi dynasty को कवर करेंगे। तो Lodi dynasty है वो 1451 टू 1526 तक आती है। तो Lodi dynasty कब आती है? पहले हमने देखा कौन सी डायनेस्टी थी, स्लेव डायनेस्टी थी, फिर खिलजी आई, फिर तुगलक आई, फिर सैयद आई, और सैयदों को हराकर ही Lodi dynasty आई। Lodi dynasty पता कैसे आई? सैयदों को हराकर Lodi dynasty आई। तो Lodi dynasty में 3 इंपॉर्टेंट रूलर है, एक है बहलोल लोदी, एक है सिकंदर शाही और एक है इब्राहिम लोदी। तो इनको रीड करते हैं। तो फर्स्ट रूलर है, अ, बहलोल लोदी, जिन्होंने क्या सैयदों को हराकर अपना Lodi dynasty स्थापित की थी। He found the Lodi dynasty. जो बहलोल लोदी है इन्होंने ही Lodi dynasty को एस्टेब्लिश किया था। The Lodi dynasty is the last ruling dynasty of the Sultanate Delhi. तो Lodi dynasty की ला, जो दिल्ली सल्तनत हमने देखी तो उसकी लास्ट जो डायनेस्टी थी वो Lodi dynasty थी, ठीक है। During the reign of Mohammad Shah, तो मोहम्मद शाह कौन है? जो सैयद डायनेस्टी के एक रूलर हैं, उनके टाइम पीरियड में बहलोल लोदी, बहलोल लोदी एक गवर्नर थे लाहौर और सिरहिंद के, ठीक है। ही कनकर, तो जब बहलोल लोदी है उनको हराकर अपना संगठन मतलब अपना Lodi dynasty को एस्टेब्लिश करते हैं, तो उन्होंने इटावा, ग्वालियर, मेवात, सिकाइत और समथल जैसी जगह को उन्होंने एक्सपेंशन मतलब जो दिल्ली सल्तनत का पर्टिकुलर एरिया था उसको और ज़्यादा फैलाया था उन्होंने। ये सारे पर्टिकुलर एरिया उन्होंने जीत लिए थे। तो आज तक कोई भी दिल्ली सल्तनत में ऐसा रूलर नहीं हुआ था जिन्होंने जौनपुर को, जौनपुर को जीता था। वहीं बहलोल लोदी एक ऐसे रूलर थे जिन्होंने जौनपुर को जीता था।
Bahlol Lodi was a wise ruler. तो हमेशा बहलोल लोदी ना एक बुद्धिमान रूलर थे। क्यों थे? Because जो हमने देखा कि जो पहले वाले रूलर होते थे वो क्या करते थे, अपनी थ्रोन, अपनी राजगद्दी पे बैठते थे और ऑर्डर जमाते थे। लेकिन बहलोल लोदी ऐसे नहीं थे। वो क्या करते थे, जब अमीर लोग आते थे, रईस लोग आते थे, वो क्या करते थे, नोबल्स वगैरह के साथ एक कारपेट पे बैठा करते थे, जिसमें कि उन्हें ऐसा फील हो कि मैं उन जैसा ही हूँ। नहीं यदि वो क्या है, राजा जैसा वो करेगा तो उनको हराकर वो बन सकते। इसलिए उन्होंने क्या सोच रखा था कि मैं सभी के साथ कारपेट पे बैठूंगा, अच्छी अच्छी बातें करूंगा उनके साथ बैठ के। तो ये सारी है कि लोग उन्हें सपोर्ट करेंगे, अच्छा ये तो हमारे जैसा ही है, ठीक है। Bahlol Lodi was a wise ruler, he never sit on the throne and he used to sit on carpet. वो कारपेट पे बैठते थे। फ्रंट ऑफ his throne, जो उनके थ्रोन, उनकी राजगद्दी होती थी, उनके सामने क्या है, कारपेट बिछाया जाता था, उसमें बैठते थे। विद his nobles, तो अपने नोबल्स के पास बैठते थे। टू गेन, गेन किस चीज़ का, उन्हें सपोर्ट मिल सके इसलिए बैठते थे, ठीक है। तो बहलोल लोदी हैं, उनको 1489 में उनकी डेथ हो जाती है, जिसके बाद कौन आते हैं, इनके बेटे आते हैं सिकंदर लोदी। तो सिकंदर लोदी हैं 1489 से लेकर 1517 तक राज करते हैं। तो जो बहलोल लोदी है, यहाँ पर आप करेक्शन कर लेना, यहाँ पर 89 आएगा, ठीक है। तो इन 1489 Nizam Shah the well qualified son of Bahlol Lodi. तो जो सिकंदर लोदी है, इनके बचपन का नाम निज़ाम शाह था। बाद में वो अपने आप को एक नए पावर के साथ राजगद्दी पे आते हैं तो अपना नाम चेंज कर लेते हैं सुल्तान सिकंदर शाह, ठीक है। तो, तो सिकंदर शो-, जो सिकंदर लोदी हैं, उनकी एक खासियत बात ये है, उनके जो, जो भी चीज़ हो रही थी दिल्ली सल्तनत में, ये रिस्ट्रिक्शन थी कि आप ट्रेड करोगे तो कुछ रिस्ट्रिक्शन थी, लेकिन जब सिकंदर लोदी आते हैं तो वो सारी रिस्ट्रिक्शन जो से रिलेटेड कोई भी रिस्ट्रिक्शन थी उन्होंने सिकंदर लोदी ने हटा दी थी। मतलब जैसे हम इरेज नहीं करते कोई गलत हो जाता है, तो उसी की प्रकार से जो ट्रेड वगैरह का था रिस्ट्रिक्शन वो इरेज कर दी गई थी सिकंदर लोदी के द्वारा। Which increase the economic prosperity of the people. तो उन्होंने क्यों ट्रेड वगैरह के लिए सारे रिस्ट्रिक्शन हटा दी थी कि अब ट्रेड कर सकते हो सभी लोग, क्यों? क्योंकि यदि आप ट्रेड करोगे अनदर कंट्रीज के साथ तो आपकी क्या इकोनॉमिक बढ़ेगी, तो that's why उन्होंने सारी जो रिस्ट्रिक्शन थी वो हटा दी गई थी ट्रेड से related. He introduce the 39 digit of 32 inch गज सिकंदरी। तो उन्होंने ना जो मापन की एक विधि होती है उन्होंने स्टार्ट करवाई थी सिकंदर लोदी ने। सबसे इंपॉर्टेंट काम यही है उनका कि उन्होंने मापन की एक विधि स्टार्ट करवाई थी। क्या थी वो देखते हैं। जैसे हमारी कोई भी भूमि होती है, हम बोलते हैं ना वो एक गज भूमि है, दो गज, तो उन्होंने बोला था कि एक गज में 32 इंच हो गए, तो उन्होंने ये मापन की विधि स्टार्ट करवाई थी जिसको, जिसका नाम है गज सिकंदरी। उन्होंने अपने नाम से स्टार्ट करवाया था, ठीक है। एक गज में 32 इंच होंगे, उन्होंने ये करवाया था मेजरमेंट के लिए। जैसे एग्रीकल्चर वो मापते थे ना कि इतनी एग्रीकल्चर आपको मु-, मुझे इतना टैक्स देना पड़ेगा, 50% लेते थे वो। तो इसी की तरीके से उन्होंने क्या करवाया था, एक गज जो भूमि है वो 32 इंच की है, ऐसे मापन करवाया था सिकंदर लोदी ने, ठीक है। ही लोदी एक ऐसे मुस्लिम थे जो कि बहुत ज़्यादा ये मान क्रूर रूलर माने जाते हैं वो, बिकॉज उन्होंने क्या करा था, जो टेम्पल्स वगैरह थे उस समय में जितने भी टेम्पल्स थे उन्होंने सारे के सारे तुड़वा दिए गए थे। क्यों तुड़वाए थे? क्योंकि उन्हें ये बोला जाता है कि जो उनकी मदर है वो एक हिंदू है और वो हिंदू की ज़्यादा साइड लेते हैं। डेट्स वाई उन्होंने क्या करवा दिया था, लोगों को भरोसा दिलवाने के लिए, नहीं मैं भी एक मुस्लिम रूलर हूँ, तो उन्होंने सारे टेम्पल तुड़वा दिए थे। जैसे कि उन्होंने बहुत सारे टेम्पल, नगर कोट का टेम्पल तुड़वा दिया था उन्होंने, बहुत सारे टेम्पल तुड़वाए और उन जो उनके बाद उनकी जो मृत्यु है वो फिफ्टीन सेवनटीन में हो जाती है। जैसे कि उन्होंने ज्वालामुखी टेम्पल तुड़वा दिया था, मथुरा के टेम्पल तुड़वा दिया था, ऐसे टेम्पल उन्होंने तुड़वा दिए गए थे। तो जो लास्ट रूलर होते हैं वो इब्राहिम लोदी होते, सबसे इम्पोर्टेंट माने जाते हैं, जो कि इब्राहिम लोदी के मरने के बाद ही Mughal Empire स्टार्ट होता है। इब्राहिम लोदी का जो टाइम पीरियड है ये 1517 से लेकर 1526 तक है। आफ्टर सिकंदर लोदी, जो सिकंदर लोदी होते हैं उनके बाद में क्या होता है, सिकंदर लोदी के दो बच्चे होते हैं, एक का नाम होता है इब्राहिम लोदी और सेकंड का होता है जलाल। तो जलाल और इब्राहिम लोदी ने इक्वली फर्स्ट ऑफ ऑल पहले इक्वली अपना डिस्ट्रीब्यूशन कर लिया था कि मेरे पास इतनी प्रॉपर्टी रहेगी, आपके पास इतनी रहेगी। लेकिन इब्राहिम लोदी को लालच आ जाता, वो क्या करता है, अपने भाई जलाल को मार देता है और अपने फिर उनके पिता सिकंदर लोदी के बाद बनते हैं इब्राहिम लोदी। तो उन्होंने जलाल को मार दिया जाता है और फिर वो अपने आप को राजगद्दी पे बिठा लेते हैं, ठीक है। तो इब्राहिम लोदी आप देख रहे हो किस प्रकार का रूलर है जिन्होंने अपने भाई को ही मरवा दिया है। तो उसी के तरीके से उनके दौलत खान थे, दौलत खान कौन थे, इनके अंकल थे। तो वो ऐसे देखकर वो बिल्कुल वो हो जाते हैं कि अपने भाई को ही मरवा दे, कितना क्रूर रूलर है। उसी के तरीके से उन्होंने बहुत सारे राजा के साथ फाइट करी थी। तो ऐसा माना जाता है कि इब्राहिम लोदी बहुत ज़्यादा क्रूर रूलर है। तो उनके जो दौलत खान जो उनके अंकल है, तो वो पंजाब के नोबल थे, पंजाब के नोबल थे। तो वो इब्राहिम लोदी से चिढ़ते थे। तो उन्होंने क्या बोला कि मैं क्या करूं, इब्राहिम लोदी को मार दूं और इसके बाद क्या मैं राजगद्दी पे बैठ जाऊंगा। दौलत खान ने क्या सोचा कि मैं क्या करूंगा, इब्राहिम लोदी को मरवा दूंगा और मैं क्या बैठ जाऊंगा, वहां पर राजगद्दी पे बैठ जाऊंगा। तो ऐसा होता है कि वो क्या करते हैं, दौलत खान एक व्यक्ति थे बाबर, बाबर नाम के एक व्यक्ति है जो कि आगे चलकर Mughal Empire को एस्टेब्लिश करेंगे। तो वो सोचते हैं कि एक ऐसा रूलर है, एक ऐसा व्यक्ति है जो क्या कर रहा है कि जगह जहाँ जहाँ भी जा रहा है लूट वूट करके सारा सामान ले रहा है, एक क्रूर है। जिस प्रकार मंगोल थे ना, मंगोल क्या करते थे, किसी पर आक्रमण करते थे और सारा कुछ छीन लेते थे। तो उसी के तरीके से बाबर भी था। तो वो सोचते हैं कि मैं तो खुद नहीं मार सकता इब्राहिम लोदी को, तो लोग मुझे एक्सेप्ट नहीं करेंगे एज ए रूलर, तो मैं क्या करूँगा, मैं बाबर को बोल दूंगा कि बाबर क्या इब्राहिम लोदी को मार दे और मारने के बाद जो थ्रोन है मेरी हो जाएगी, राजगद्दी मेरी हो जाएगी। तो वो क्या है, बाबर को काबुल से बुलाता है।
उसके बाद बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच होती है बैटल ऑफ पानीपत। तो बैटल ऑफ पानीपत है जो बैटल, बैटल ऑफ पानीपत किसके बीच होती है? एक होती है बाबर के बीच में और एक होती है हुमायूं के बीच में। तो इन दोनों के बीच में क्या बैटल ऑफ पानीपत होती है, पानीपत में होती है इनकी लड़ाई। तो यहाँ पर होती है। तो इस बैटल में क्या होता है, इब्राहिम लोदी को मार देते हैं बाबर। तो बाबर ने क्या करा, इब्राहिम लोदी को मार देते हैं और इसके बाद वो Mughal Empire को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि उन्होंने इब्राहिम लोदी को मार दिया, मार दिया और अब वो स्टार्ट करेंगे Mughal Empire. तो ये Mughal Empire है, हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर कवर करेंगे। If you are like our video then like share and subscribe my channel. और आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लो।